Welcome all of you. कैसे हैं आप? आज हम फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या आसपास के chapter number 19 a seed tells a farmer story, किसानों की कहानी बीज की जुबानी के पार्ट वन में जानेंगे कि एक किसान अपने खेतों में अन्न उगाने के लिए बीजों को कैसे रखते हैं, उनकी देखभाल कैसे की जाती है और बीजों को कैसे तैयार किया जाता है। आप जानते हैं कि खेतों में फसल उगाने के लिए बीज बोए जाते हैं। ये बीज कहाँ से आते हैं और कैसे तैयार होते हैं, आज इसकी पूरी जानकारी हम प्राप्त करेंगे। ये जानकारी प्राप्त करने के लिए आप फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक का पेज नंबर 174 ओपन करें या फिर इस पेज को आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। I am a small seed, मैं एक नन्हा बीज हूँ। I am a small bajra seed, मैं बाजरा का एक नन्हा सा बीज हूँ। I have stayed in this beautiful wooden box since 1940। बहुत साल पहले सन 1940 में मुझे लकड़ी के इस सुंदर बक्से में रखा गया था। I want to tell you my story, मैं तुम्हें आज अपनी कहानी सुनाना चाहता हूँ।
This is a long story, but not mine alone. It is also the story of my farmer Damji Bhai and his family.
यह सिर्फ मेरी नहीं, मेरे किसान दामजी भाई के परिवार की भी कहानी है। If I do not tell my story now it might be too late. अगर आज ना सुनाई तो शायद फिर कभी ना सुना पाऊँ। I was born in Bangam in Gujarat. मैं जन्मा था गुजरात के बानगाम में। That year there was a good bajra crop. उस साल बाजरे की फसल बहुत अच्छी हुई थी। There was a festival mood in the village. गांव में त्योहार का माहौल था। Our area was famous for its grain and vegetables. हमारा इलाका अनाज, साग, सब्जी के लिए बहुत मशहूर था। Each year Damji Bhai kept aside some seeds from a good crop. Damji Bhai हर साल अच्छी फसल के कुछ बीज अगले साल के लिए रखा करते थे। बच्चों, आपने भी अपने घर या अड़ोस पड़ोस में देखा होगा कि फसल को उगाने के लिए घर में बीज रखे जाते हैं। This way our bajra family went on from one generation to another. इस तरह हम बीजों का वंश एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक चलता है। Good seeds were stored in dried gourd which was coated with mud. सूखी लौकी को मिट्टी से लीपकर उसमें बीजों को रखा जाता है। But that year Damji Bhai himself made a strong wooden box to store us. मगर उस साल दामजी भाई ने हम बीजों को रखने के लिए छोटे छोटे खानों वाला मजबूत लकड़ी का एक सुंदर बक्सा अपने हाथों से बनाया। He put in neem leaves to protect us from insects. हमें कीड़ों से बचाने के लिए उसमें नीम की पत्तियां बिछाईं। बच्चों, नीम की पत्तियों से कीड़ा नहीं लगता है। आपके घरों में भी आपके पेरेंट्स अनाज को बचाने के लिए नीम की पत्तियों का यूज़ करते होंगे। He put different seeds in different compartments of the box. That was our beautiful home. In those days Damji Bhai and his cousin lived together. उस समय दामजी भाई के सभी चचेरे भाई भी उनके साथ ही रहते थे। It was a large family. Everyone in the village helped each other even in farming. गांव वाले एक दूसरे के खेतों में हाथ बटाते थे। When the crop was ready and harvested, everyone celebrated together. जब नई फसल तैयार हो जाती तो सब साथ साथ त्योहार मनाते। Oh, those wonderful days with big feasts, lots to eat.
तब के खाने पीने की तो बात ही अलग थी।
In the winter, it would be time to enjoy the undhiya, a kind of stew. All the vegetables were put into a clay pot along with fresh spices. The pot was sealed and kept between hot coals. The vegetables cooked slowly in this special cooker on the fields. सर्दियों में खेत में ही ताज़ी सब्जियों को मसालों के साथ एक मटके में भरते और उसको सीलबंद कर देते। कोयले के अंगारों में मटके को उल्टा रखकर सब्जी को पकाया जाता। Oh, I forgot. The pot was placed upside down. This is why the dish was called undhiyu और अपसाइड डाउन इन गुजराती। इस तरह पकी सब्जी को क्या कहते हैं? ऊंधियू गुजराती में, और जिसका मतलब है उल्टा। Undhiyu would be eaten with bajra rotis freshly cooked on the chulha. Oh, what an earthly delicious flavour. Along with that homemade butter, curd and buttermilk was served. Undhiyu के साथ मिट्टी के चूल्हे में पकी बाजरे की रोटियों को सौंधी खुशबू, वाह! साथ में घर के दूध का मक्खन, दही और जितना चाहे उतनी छाछ। तो बच्चों, आपने भी क्या कोई इस तरह की डिश अपने घर में बनाई या खाई है? आपको याद होगा आपके घर में भी मक्की की रोटी चूल्हे पर बनती है, सरसों का साग और उसके साथ मक्खन और छाछ आप ज़रूर लेते होंगे। Farmers would grow many different kinds of crops, grains and vegetables according to the season. तरह तरह की सब्जियां, अनाज अलग अलग मौसम में उगाई जाती थीं। The farmer kept enough for their needs and sold the rest to shopkeepers from the city. किसान अपनी ज़रूरत के अनाज, सब्जी घर में रखकर बाकी का शहर के दुकानदारों को बेच देते। Some farmers also grew cotton. कुछ किसान अनाज और सब्जियों के अलावा कपास भी उगाते। At home, family members spun cotton on a charkha to make cloth. सूत की कताई और बुनाई भी घर में चरखों और करघों पर की जाती। बच्चों, पुराने समय में जब धागा बनाने की मशीन्स नहीं होती थी तो कपास से चरखे के ऊपर धागा या सूत बनाया जाता था और उससे कपड़े बुने जाते थे। आजकल कपड़ों की बुनाई के लिए मशीन्स का प्रयोग किया जाता है। Are rotis made in your home? From which grains are they made? क्या तुम्हारे घर में रोटियां बनती हैं? किस अनाज से? तो बच्चों, आपके घर में गेहूं के अनाज से रोटी बनती होगी, मक्की के अनाज से रोटी बनती होगी, या फिर किसी और अनाज से भी अगर आप रोटी बनाते हैं तो शेयर करें।
Have you eaten roti made from bajra or jowar? Did you like this? क्या तुमने कभी ज्वार या बाजरे की रोटी खाई है? तुम्हें कैसे लगी? तो आपने क्या कभी ऐसी रोटी खाई है? आपको उसका स्वाद कैसा लगा? आप बताएँ। In your house what is done to protect grains and pulses from insects? तुम्हारे घर में अनाज और दालों को कीड़ों से बचाने के लिए क्या-क्या करते हैं? तो बच्चों, आपने इस चैप्टर में जाना है कि बीज को बचाने के लिए किसान नीम के पत्तों का इस्तेमाल करता है। आपके घर में क्या नीम के पत्तों का यूज़ होता है या फिर किसी मेडिसिन का यूज़ होता है? आप यहाँ बताएंगे और पता करेंगे। इससे आगे की जानकारी हम अगले पार्ट में शेयर करेंगे। Thanks.